हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का filmy khabri में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की आने वाली फिल्म bade miyan chote miyan 2 के बारे में। दोस्तों, इस फिल्म से जुड़ा अपडेट हमारे पास है, वही अपडेट हम आपके साथ आज शेयर करने वाले हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ हर रोज आपके फेवरेट स्टार्स और Bollywood से जुड़ी अपडेट्स लाते रहते हैं। सोशल मीडिया पर छाया bade miyan chote miya का रिलीजिंग टीजर। गोलियों की बारिश के बीच अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ ने कुछ इस तरह से अपनी फिल्म की रिलीज डेट की अनाउंसमेंट कर दी है। एक्शन से भरपूर एंटरटेनमेंट का तड़का लगाने अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की जोड़ी क्रिसमस 2023 पर हमें देखने को मिलेगी। टीजर में दिखाया गया है कि कैसे अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ एक दूसरे से टकराते हैं और अपना इंट्रोडक्शन बड़े मियां छोटे मियां कहकर देते हैं। और जब बड़े मियां और छोटे मियां एक साथ आने की बात करते हैं तो कोई कैसे एक्साइटेड नहीं होगा। इस मेगा बजट एक्शन फिल्म की अनाउंसमेंट इन स्टार्स ने बड़े धमाकेदार अंदाज में की है। अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ ने एक्शन कॉमेडी फिल्म के लिए एक साथ धमाका करने का फैसला लिया है। इस फिल्म को जैकी भगनानी के बैनर तले बनाया जा रहा है। अली अब्बास जफर ने इस 300 करोड़ की मेगा बजट फिल्म को डायरेक्ट करने की जिम्मेदारी ली है। तो वहीं गर्लफ्रेंड दिशा पटानी ने भी टाइगर श्रॉफ के टीजर की फोटो शेयर करते हुए लिखा कि यू आर हॉट. हमारी रिपोर्ट के मुताबिक अली अब्बास जफर काफी वक्त से चाहते थे कि वो दो एक्शन सुपरस्टार के साथ फिल्म बनाएं और अब जाकर उनका ये सपना सच होता दिख रहा है और वो इस प्रोजेक्ट के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड भी नजर आ रहे हैं। ये पहला मौका होगा जब अली अब्बास जफर दो अलग-अलग जनरेशंस के दो हीरोज को डायरेक्ट करते हुए दिखाई देंगे। आपको बता दें कि इस फिल्म का बजट 300 करोड़ बताया जा रहा है और बजट का ज्यादातर हिस्सा एक्टर की फीस पर भी खर्च होने वाला है। इस फिल्म पर अली अब्बास जफर मात्र 100 करोड़ ही खर्च करेंगे। दो एक्शन हीरो की फिल्में Bollywood में इसलिए बहुत कम बनाई जाती हैं क्योंकि दो स्टार्स की फीस बजट की सारी सीमाएं पार कर जाती है और ऐसा ही इस फिल्म में भी हुआ है। इस फिल्म में दोनों ही एक्टर्स ने काफी मोटी फीस चार्ज की है। वहीं बात करें इस फिल्म की शूटिंग की तो इस फिल्म की शूटिंग अब 70% कंप्लीट हो चुकी है और आने वाले 2 से 3 महीने में इस फिल्म की शूटिंग 100% कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद ये फिल्म पोस्ट प्रोडक्शन में जाएगी। इस फिल्म पर एडिटिंग का सारा काम होगा और क्रिसमस 2023 पर हमें ये फिल्म सिनेमा घरों में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में तो केवल इतना ही। अब आप हमें बताइए आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं फिल्म bade miyan chote miyan 2 को लेकर और आपको क्या लगता है कि ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हो पाएगी या नहीं, हमें जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल filmy khabri को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।